दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Aarogya CP में। दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूरा देखें। लोग कहते हैं दुनिया में तीन भगवान होते हैं, पहली माँ जो जन्म देती है, दूसरा भगवान होता है पिता जो जीना सिखाता है, और तीसरा भगवान होता है डॉक्टर जो लोगों की जान बचाता है और उन्हें स्वस्थ बनाता है। दोस्तों, आयुर्वेद में एक श्लोक है, प्रयोजनम चास्य स्वास्थ्य स्वास्थ्य रक्षणम आतुरस्य विकार प्रशमनम च। अर्थात इसके कहने का अर्थ है, हमारी सबसे पुरानी जो चिकित्सा पद्धति है आयुर्वेद, उसका ये प्रयोजन है। इसका कहना है जो स्वस्थ व्यक्ति हैं उनके स्वास्थ्य की रक्षा की जाए और जो रोगी व्यक्ति हैं उनके रोगों को दूर किया जाए। यही प्रयोजन है हमारे आयुर्वेद का। हमारे डॉक्टर भी इसी प्रयोजन का अनुसरण करते हैं, इसीलिए डॉक्टर को लोग भगवान मानते हैं। अगर हमें डॉक्टर के दर्जे तक पहुंचना है तो हमें जी तोड़ मेहनत करनी होगी। दोस्तों, इतनी मेहनत करनी पड़ेगी कि हमें दिन रात का कोई फ़र्क ना पता चले। Social media, Facebook, Twitter, Insta सबको छोड़कर अपने लक्ष्य की ओर आगे बढ़ना पड़ेगा, तभी हम नीट क्लियर कर सकते हैं और उच्च कोटि के प्रतिभावान डॉक्टर बन सकते हैं। जला दो दोस्तों खुद को डॉक्टर बनने की आग में। डॉक्टर बनना है तो कुछ चीज़ों का बलिदान और समर्पण देना ही होगा। सब ऐसे ही नहीं कहते हैं कि डॉक्टर भगवान होता है, ये बात डॉक्टर के मेहनत का नतीजा होता है जिस पर लोग आंख बंद करके भरोसा कर सकें। ऐसा डॉक्टर बनना है तो मेहनत तो करनी ही पड़ेगी। अच्छे डॉक्टर वही होते हैं जो सब कुछ भूलकर पैटर्न पेशेंट की जान बचाना चाहते हैं। दोस्तों, अगर आप भी अच्छे डॉक्टर बनना चाहते हैं तो आप अभी से मेहनत करना शुरू कर दीजिए। तुम्हें कभी ये नहीं सोचना है कि मुझे फिजिक्स नहीं आती है, मुझे केमिस्ट्री नहीं आती है, एग्ज़ाम कैसे क्लियर करूँगा, मेरा ये सब कभी मत सोचना, क्योंकि डॉक्टर कभी ये नहीं सोचता है कि मैं पेशेंट को ठीक कैसे करूँगा, पेशेंट का ऑपरेशन कैसे करूँगा। डॉक्टर कभी ऐसा नहीं सोचते हैं। डॉक्टर को पता होता है कि मुझे अपना हंड्रेड परसेंट देना है ताकि मरीज़ की जान बचाई जा सके। क्या आप भी ऐसा सोचते हैं? आप में डॉक्टर जैसी हिम्मत है कि आप बोल पाओ कि मैं भी नीट क्लियर कर सकता हूँ और मैं भी एक प्रतिभाशाली डॉक्टर बन सकता हूँ, मैं डॉक्टर बनने के लिए अपना हंड्रेड परसेंट दे सकता हूँ। तो आप खुद से ही वादा करें कि मैं कभी घबराऊँगा नहीं, हमेशा हर कंडीशन में अपना हंड्रेड परसेंट दूंगा और जब तक मुझे अपना लक्ष्य नहीं प्राप्त होगा तब तक मैं सुकून से नहीं बैठूंगा। अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए जी तोड़ मेहनत करूंगा। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को पूरा देखें, लाइक भी करें।